हे गाइस, नए वीडियो में आप सभी लोगों का फिर से स्वागत है। सो गाइस, जैसे कि आप सभी लोगों ने थंबनेल में देखा, आज हम बात करेंगे CV Vs Resume के बारे में। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे CV और Resume Me Kya Antar Hai, differences between CV and resume. तो गाइस, अगर आप लोगों को CV resume के बारे में जानकारी नहीं है, अगर आप लोग को जानकारी चाहिए तो ये वीडियो आपके लिए। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, मैं आपको बताऊंगा CV और Resume के बारे में सारे चीज़ें पूरे डिटेल में। सो Hi Guys, मेरा नाम है एसके दास और आप देख रहे हैं हमेशा की तरह the unique employee. Channel पर नए हो, वीडियो पहली बार देख रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा के रखिए नए नए वीडियो का अपडेट पाने के लिए। तो गाइस, सबसे पहले हम इस वीडियो में देखेंगे CV का एक्चुअल मीनिंग क्या होती है और कंट्री वाइज CV resume को किस तरह से यूज़ किया जाता है। उसके बाद हम देखेंगे इस वीडियो में कि CV और Resume में क्या मेजर डिफरेंसेस है। अगर आप CV बनाते हो या फिर आप Resume बनाते हो, उसमें CV कितने पेज की होनी चाहिए या फिर Resume कितने पेज की होनी चाहिए, CV में आप कितना पेज ऐड कर सकते हैं, Resume में आप कितना पेज का Resume बना सकते हैं। उसके बाद हम इस वीडियो में बात करेंगे कि कहाँ पे आपको CV यूज़ करना चाहिए, कहाँ पे आपको Resume यूज़ करना चाहिए। साथ ही में गाइस, लास्ट में हम बात करेंगे कि फ्रेशर के लिए क्या CV अच्छा रहता है या फिर Resume अच्छा रहता है। किसी कंपनी में अगर आप जॉब अप्लाई करने जा रहे हो तो वहाँ पे आपके क्वालिफिकेशन के हिसाब से आपको CV ऐड करना है या फिर Resume ऐड करना है। ये सारे तमाम जानकारी मिलेंगे आपको इस वीडियो में। तो चलिए शुरुआत करते हैं CV से। CV का एक्चुअल फुल फॉर्म क्या होती है? CV ka full form होती है करिकुलम विटे। ये एक लैटिन वर्ड है जिसका मतलब होती है कोर्स ऑफ your life, जहाँ पे आपका जितना भी एकेडमिक मतलब अचीवमेंट होती है वो सारे चीज़ें यहाँ पे मेंशन होती है। उसके रिगार्डिंग हम आगे भी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हम देखते हैं कि कंट्री वाइज CV resume किस तरह से यूज़ किया जाता है। अब देखिए, ऐसे बहुत सारे कंट्रीज है, लाइक अमेरिका हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, ऐसे बहुत सारे फॉरेन कंट्रीज भी है जहाँ पे CV resume दोनों को यूज़ किया जाता है। अगर हम हमारे इंडिया के बारे में बात करें तो इंडिया में भी CV और Resume दोनों यूज़ किए जाते हैं जॉब पर्पज़ के लिए। अगर हम बात करें CV या फिर Resume के नंबर ऑफ पेजेस की, एक पेज या फिर दो पेज CV अगर आप Resume बनाते हो वो बहुत ही इनफ माना जाता है। वही अगर हम CV के बारे में बात करें, जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे बहुत सारे डिटेल लिखा हुआ रहता है, जिसके लिए CV जो होती है वो दो से तीन चार पेज का भी हो सकता है। डिपेंड करेगा आपका अचीवमेंट क्या क्या है और क्या क्या चीज़ें आप यहाँ पे मेंशन करना चाहते हैं। चलिए अभी हम बात करते हैं कि CV और Resume में क्या मेजर डिफरेंसेस है। अगर हम मेजर डिफरेंसेस के बारे में बात करें तो CV में जैसे कि मैंने आपको बताया है कि आपका जितना भी एकेडमिक अचीवमेंट होती है वो सारे चीज़ें मेंशन किया जाता है। लाइक आपने कौन सी यूनिवर्सिटी से आपने अपने पास आउट किए हो, आपने कौन सी मतलब कॉलेज से आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है या फिर कहाँ से आपने टेंथ कंप्लीट किया है, ट्वेल्थ कंप्लीट किया है, इन सारे मतलब इन सारे चीज़ों के अलावा आपने क्या क्या एक्स्ट्रा चीज़ें, डिप्लोमा वगैरह क्या किया है, कहाँ कहाँ से आपने जो है डिग्री हासिल किया है, वो सारे जितना भी आपका एकेडमिक होती है, जो एजुकेशनल डिटेल होती है, वो सारे चीज़ें CV में मेंशन किया जाता है। अगर हम रेज्यूमे के बारे में बात करें, देखिए रेज्यूमे में क्या होती है, एक स्पेसिफिक जॉब के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हो, किसी स्पेसिफिक एक कंपनी के लिए अगर आप जॉब अप्लाई करने जा रहे हो, तो रेज्यूमे में क्या होती है कि एक्चुअली में जो स्किल्स होती है, आप आपके पास क्या-क्या स्किल्स होती है, आप, आप, आपके पास क्या-क्या एक्सपीरियंस है, आपने कहाँ पे काम किया है। फॉर एग्जांपल आपने किसी कंपनी में दो साल का काम दो साल काम किया है या फिर किसी अदर कंपनी में आपने तीन साल काम किया है और जगह-जगह पे तरह-तरह का कंपनी में आपने काम किया है और आपके पास बहुत सारे एक्सपीरियंस है, तो वो सारे एक्सपीरियंस का डिटेल, स्किल्स का डिटेल आप सारे चीज़ें रेज्यूमे में ऐड कर सकते हैं। तो ओवरऑल अगर हम देखें तो CV में आप अपना एकेडमिक अचीवमेंट ऐड कर सकते हैं और रेज्यूमे में आप अपना स्किल्स और एक्सपीरियंस सारे चीज़ें मेंशन कर सकते हैं। तो ये होता है मेजर डिफरेंस CV और resume में। अभी हम बात करते हैं कि CV कहाँ पे यूज़ करना चाहिए या फिर resume कहाँ पे यूज़ करनी चाहिए। अगर हम CV के बारे में बात करें तो देखिए जितना भी एकेडमिक इंडस्ट्रीज होती है, जैसे कि मतलब एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन हो गया या फिर यूनिवर्सिटी हो गया, कॉलेज कॉलेज वगैरह हो गया, जहाँ पे भी एकेडमिक इंडस्ट्रीज होती है वहाँ पे आप जो है CV का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप फ्रेशर कैंडिडेट हो तो फिर भी आप यहाँ पे CV का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे मतलब एक्सपीरियंस कैंडिडेट हो तो वहाँ पे आप रेज्यूमे भी यूज़ कर सकते हैं, आपका स्किल्स या फिर मान लीजिए आपका जो मतलब एक्सपीरियंस है वो भी आप यहाँ पे दिखा सकते हैं। एजुकेशनल इंडस्ट्रीज़ के अलावा अगर आप किसी अदर कंपनी में जॉब अप्लाई करने जा रहे हो तो वहाँ पे आप जो है अपना रेज्यूमे ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे रेज्यूमे ऐड करने का फ़ायदा यही रहेगा कि कंपनी जब भी कोई वैकेंसीज निकालती है उस वैकेंसीज के हिसाब से मतलब कंपनी को स्किल्स या फिर एक्सपीरियंस की एक्सपीरियंस वाले कैंडिडेट की ज़रूरत होती है, जहाँ पे आपका रेज्यूमे जो है बहुत ज़्यादा काम आता है। अगर आप वहाँ पे रेज्यूमे अपलोड करेंगे तो वहाँ पे क्या होता है कि आपके रेज्यूमे में जैसे कि मैंने आपको बताया स्किल्स और एक्सपीरियंस का सारे डिटेल लिखा हुआ मिल जाता है, तो वो एक बहुत ही अच्छा पॉइंट होता है किसी भी एक स्पेसिफिक जॉब को अगर मतलब क्रैक करने के लिए। अगर हम यहाँ पे CV और resume का यूजेस के बारे में बात करें तो देखिए डिफरेंट इंडस्ट्रीज में आप जो है CV resume डिफरेंट तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं। अभी हम बात करते हैं कि फ्रेशर के लिए क्या CV अच्छा रहता है या फिर resume अच्छा रहता है। अब देखिए गाइस, अगर आप बिल्कुल भी फ्रेशर कैंडिडेट हो, आपके पास किसी भी तरह का एक्सपीरियंस नहीं है, तो CV आपके लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट माना जाएगा। अभी मैं इसका एग्जांपल देता हूँ। मान लीजिए आपने कहीं पे भी मतलब आपने अपना ग्रेजुएशन वगैरह कंप्लीट कर लिया है कि मतलब डिप्लोमा वगैरह कंप्लीट किया है, आपके पास एकेडमिक जितना भी डिटेल है वो बहुत ज़्यादा है, लेकिन वर्क एक्सपीरियंस नहीं है। अगर आप किसी एजुकेशनल इंडस्ट्रीज में जॉब अप्लाई करना चाहते हो तो वहाँ पे आप एज अ फ्रेशर आप CV ऐड कर सकते हैं, CV आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ओबियसली अगर आपके पास एक्सपीरियंस है, मतलब रेलिवेंट फील्ड का एक्सपीरियंस है, किसी जॉब के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हो और उस उसका मतलब रेलिवेंट फील्ड का एक्सपीरियंस है, या फिर मान लीजिए आपने डिफरेंट डिफरेंट कंपनी में काम किया है, डिफरेंट डिफरेंट तरीके का आपका एक्सपीरियंस है और आप किसी एक कंपनी में जॉब के लिए आवेदन कर रहे हो तो वहाँ पे अगर आप मतलब Resume ऐड करेंगे तो वो भी बहुत अच्छा माना जाएगा। तो एक तरफ से अगर हम देखें तो आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप CV या फिर Resume हर इंडस्ट्रीज़ के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। जहाँ पे कंपनी में जो जो वैकेंसीज निकालते हैं वहाँ पे अगर एक्सपीरियंस का ज़रूरत है, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो वहाँ पे आप जो है Resume ऐड कर सकते हैं। जहाँ पे फ्रेशर कैंडिडेट के लिए वैकेंसीज निकालता है वहाँ पे अगर आप मतलब एजुकेशनल इंडस्ट्रीज होती है तो वहाँ पे आप आराम से CV का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो गाइस आई होप आपको समझ में आ गया होगा, मैंने आपको CV और Resume के बारे में बहुत सारे चीज़ें डिटेल में बता दिया है। गाइस आज का ये इन्फॉर्मेशन कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो अगर अच्छा लगा है, इन्फॉर्मेटिव लगा है तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कीजिए। अगर मुझसे यहाँ पे कुछ चीज़ें छूट गया हो, अगर आपके मन में किसी भी तरह का डाउट है, किसी भी तरह का सवाल है, आप पूछना चाहते हैं तो मुझे नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपको वहाँ पे हंड्रेड परसेंट रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों को बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद।